नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम single phase preventer के बारे में सीखेंगे, यानी कि हमारा जो single phase preventer होता है वो कैसे work करता है और किस प्रकार से इनका wiring करेंगे उसी के बारे में आज हम सीखेंगे। दोस्तों, यदि आपके पास में कोई ऐसा इक्विपमेंट है जिसे आपको 3-phase power supply के द्वारा चलाना पड़ता है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम एक मोटर ले लेते हैं। ये जो मोटर है वो 3-phase power supply के द्वारा work करता है। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा मोटर है, यदि इसमें 3-phase power supply जाती है तो हमारा मोटर जो है वो रन करता है, यानी कि चालू हो जाता है। अब यदि किसी कारण से रनिंग कंडीशन में आपका जो मोटर है उस मोटर में जो पावर सप्लाई जाती है वो किसी कारण से एक फेज़ का पावर सप्लाई लॉस हो जाता है, यानी कि यदि इस मोटर को केवल दो फेज़ का पावर सप्लाई मिलने लगे तो हमारा जो मोटर है वो बंद नहीं होगा। उस कंडीशन में हमारा मोटर तो work करेगा, लेकिन हमारा जो मोटर है वो हार्मिंग साउंड करने लगेगा और धीरे-धीरे जो मोटर है वो गर्म होने लगता है और कुछ देर बाद हमारा जो मोटर है वो जल भी सकता है। तो दोस्तों, यदि हमें इस मोटर को या फिर कोई इक्विपमेंट जो हम यूज़ कर रहे हैं उसको हमें single phase के द्वारा प्रोटेक्शन देना है तो उसके लिए हम single phase preventer का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि single phase preventer क्या होता है। दोस्तों, जो single phase preventer होता है वो तीन टाइप के आते हैं। पहला तो वोल्टेज से ऑपरेट होने वाली single phase preventer, दूसरा करंट से ऑपरेट होने वाली single phase preventer, और यहाँ पे एक और टाइप का प्रिवेंटर आता है जिसको हम current operated single phasing preventer भी बोलते हैं। अब ये जो तीसरा प्रिवेंटर होता है उसमें एक सीटी का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे सीटी का उपयोग क्यों किया जाता है उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। दोस्तों, यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले वोल्टेज पे ऑपरेट होने वाली single phase preventer के बारे में। तो दोस्तों देखिएगा, जो हमारा वोल्टेज पे ऑपरेट होने वाली single phase preventer है वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। आपने आपके कंपनी में भी देखे होंगे कि इसका इस्तेमाल किया जा रहा होगा। दोस्तों, ये जो हमारा single phase preventer होता है उसको हमें यदि किसी मोटर के प्रोडक्शन के लिए इस्तेमाल करना है तो आप यहाँ पे circuit diagram देख सकते हैं। ये हमारा मोटर हो गया। इस मोटर को प्रोडक्शन के लिए यहाँ पे एक ओवरलोड रिले लगाया गया है। इसको चालू और बंद करने के लिए कॉन्टेक्टर और बैकअप के लिए यहाँ पे एक फ्यूज लगाया गया है और यहाँ पे एक एमसीबी या फिर आप स्विच कह सकते हैं। अब यहाँ से हमारा जो पावर सप्लाई है आर वाई बी उसको दिया गया है इस मोटर को। अब दोस्तों देखिए, यदि हमें इस मोटर को चलाना है तो हम इस कॉन्टेक्टर को चालू और बंद करते हैं। अब इस कॉन्टेक्टर को चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे ड्यूअल स्टार्टर बनाया गया है। दोस्तों अब यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हैं, यहाँ पे एक single phase preventer लगाया गया है। अब ये जो हमारा single phase preventer होता है इसका कनेक्शन बहुत ही आसान होता है। आपको क्या करना होता है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर टर्मिनल, इन टर्मिनल पे आपको फेज़ सप्लाई को कनेक्ट करना होता है। यानी कि एक नंबर टर्मिनल पे हम आर फेज़ को कनेक्ट करेंगे, दो नंबर टर्मिनल पे वाई फेज़ को और तीसरे नंबर टर्मिनल पे हम बी फेज़ को कनेक्ट कर देते हैं। तो जिससे क्या होता है, हमारा जो single phase preventer है उसको इनपुट पावर सप्लाई मिल जाता है।
अब जो हमारा single phase preventer होता है इसके अंदर एक नो वोल्ट कॉइल होता है, जिससे क्या होता है ये जो हमारा प्रिवेंटर है उसको यदि 3-phase पावर सप्लाई मिलता है तो ये जो इसके अंदर एनसी कॉन्टैक्ट है, एनसी कॉन्टैक्ट ये हमारा 5 नंबर और 6 नंबर टर्मिनल होता है, तो यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट है वो एनसी ही रहेगा। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपका जो ये फ्यूज है वाई फेस वाली ये ब्लोन हो गया। अब जैसे ही ये फ्यूज ब्लोन होगा तो क्या होगा, यहाँ से जो 3-phase पावर सप्लाई फ्लो हो रही थी मोटर के लिए उसमें से केवल 2 फेस मोटर को जाएगा, यानी कि आर फेस और बी फेस मोटर को जाएगा और वाई फेस यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो इस कंडीशन में क्या होगा, हमारा जो single phase preventer है वो सेंस करेगा और वो क्या करता है, यहाँ पे जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको ओपन कर देता है, यानी कि यहाँ से पावर सप्लाई जो जा रही थी वो जाना बंद हो जाएगी, जिससे क्या होता है हमारा जो कंट्रोल wiring है उसमें पावर सप्लाई फ्लो होना बंद हो जाएगा और जो कॉन्टेक्टर का कॉइल होता है ये वाली, इसमें पावर सप्लाई नहीं मिलेगा, जिससे हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो ऑफ हो जाएगी और इसके ऑफ होने से हमारा मोटर जो है वो बंद हो जाती है। अब दोस्तों देखिए, यदि हमें single phase preventer का कनेक्शन करना है यानी कि कंट्रोल wiring करना है तो हम सिंपल करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना होता है, सिंपली इस प्रिवेंटर का जो एनसी कॉन्टैक्ट होता है उसको स्टॉप पुश बटन के सीरीज में कनेक्ट करना होता है। अब यदि आप स्टार डेल्टा स्टार्टर का भी उपयोग करें तो वहाँ पे भी आपको केवल इस प्रिवेंटर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको स्टॉप पुश बटन के सीरीज में कनेक्ट करना होता है। अब दोस्तों आते हैं हम current operated single phasing preventer पे। ये जो हमारा करंट पे ऑपरेट होने वाली single phase preventer होता है उसको हमें लाइन में कनेक्ट करना पड़ता है, यानी कि पावर wiring में कनेक्ट करना पड़ता है। आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो L one, L two, L three, यानी कि यहाँ पर हम इनकमिंग पावर सप्लाई को कनेक्ट करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे पावर wiring में देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा आर वाई बी फेस है, यहाँ पे एक स्विच लगाया गया, उसके बाद में एक फ्यूज लगाया गया है। अब फ्यूज से जो पावर सप्लाई जाती है उसको हम ले जाके हमारा जो L one, L two, L three terminal है उसमें कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो एम वन, एम टू और एम थ्री टर्मिनल है। इस टर्मिनल से हम वायर को ले जाके ओवरलोड को पावर सप्लाई देते हैं, उसके बाद में ओवरलोड के द्वारा मोटर को पावर सप्लाई चली जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे इसका पावर wiring हो गया। अब यदि हमें इस मोटर को चालू करना है तो कंट्रोल wiring करते हैं, तो यहाँ पे ड्यूअल स्टार्टर बनाया गया है। अब दोस्तों जो ड्यूअल स्टार्टर होती है उसमें कनेक्शन यदि हमें इस प्रिवेंटर का करना है तो हम क्या करते हैं, जो स्टॉप पुश बटन है उस स्टॉप पुश बटन के सीरीज में हम इस प्रिवेंटर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ पे जो current operated single phase preventer है वो भी voltage operated single phase preventer के जैसे काम करेगा, यानी कि यहाँ पे जो इसका एनसी कॉन्टैक्ट है वही चेंज होगा, इसका जो पावर सर्किट है वो ब्रेक नहीं होता है, ये हमेशा कनेक्ट रहेगा, केवल इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट होता है वो चेंज होता है। अब यदि दोस्तों आपका जो single phase preventer है वो ऑपरेट हो जाता है, यानी कि single phase preventer के द्वारा मोटर बंद हो जाती है, तो यहाँ पे एक एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करके एक इंडिकेशन लैंप को पावर सप्लाई दिया गया है, जिससे क्या होगा, यदि हमारा single phase preventer operate हो गया तो ये इंडिकेशन लैंप ग्लो करेगा। आप दोस्तों एक चीज़ और देख सकते हैं, इस circuit diagram में ओवरलोड Relay का जो एनो कॉन्टैक्ट है उसको भी इसी इंडिकेशन लैंप को दिया गया है, यानी कि आपका जो ओवरलोड Relay है या फिर single phase preventer है, इन दोनों में से कोई भी ऑपरेट होता है तो ये वाला इंडिकेशन लैंप ग्लो करेगा। उसके बाद में यहाँ पे एक ऑन इंडिकेशन लैंप और एक ऑफ इंडिकेशन लैंप को कनेक्ट किया गया है। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे दोस्तों कि हमारा जो करंट पे ऑपरेट होने वाली single phase preventer है उसका wiring किस प्रकार से करते हैं। दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जो करंट पे ऑपरेट होने वाली single phase preventer होता है उसको हम कम रेटिंग पे उपयोग करते हैं। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो ये जो प्रिवेंटर है इसका उपयोग हम केवल तीन से लेकर छः हॉर्स पावर के लिए कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपका जो मोटर का रेटिंग है यानी कि उसका जो किलोवाट है वो ज़्यादा है तो आप इस प्रिवेंटर का उपयोग नहीं कर सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों सीटी पे ऑपरेट होने वाली प्रिवेंटर के बारे में। दोस्तों सीटी से ऑपरेट होने वाली जो प्रिवेंटर होती है उसका उपयोग हम हाई वोल्टेज या फिर ऐसा इक्विपमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं जिसका करंट रेटिंग बहुत ही ज़्यादा होता है। दोस्तों सीटी पे ऑपरेट होने वाली जो प्रिवेंटर होती है उसका जो कीमत होती है बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए इसका उपयोग बहुत कम किया जाता है। दोस्तों सीटी पे ऑपरेट होने वाली जो प्रिवेंटर होती है उसका wiring किस प्रकार से करते हैं एक बार समझ लीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा ड्यूअल स्टार्टर का पावर wiring है। अब यहाँ पे जो पावर wiring किया जाता है उसका जो केबल होती है यानी कि हमारा जो फ्यूज है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से जो पावर सप्लाई जाती है उसको हम सीटी के अंदर से लेके जाते हैं। यहाँ पे दो सीटी का उपयोग किया गया है। अब इन दोनों केबल को यानी कि आर फेस और वाई फेस का जो केबल है उसको सीटी के अंदर से लेके गए हैं और उसको ले जाके हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे दिया गया है। अब जो सीटी होती है उसमें दो टर्मिनल होती है, एस वन और एस टू। अब जो सीटी का जो एस वन और एस टू टर्मिनल होती है वहाँ से वायर को कनेक्ट करके हमारा जो प्रिवेंटर होता है उसके साथ कनेक्शन कर दिया जाता है। अब दोस्तों देखिएगा यहाँ पे एक चीज़ शो नहीं किया गया है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, जो हमारा सीटी से ऑपरेट होने वाली प्रिवेंटर होती है उसको ऑक्सिलरी पावर सप्लाई भी देना पड़ता है, यानी कि इस प्रिवेंटर को हमें एक single phase पावर सप्लाई देना पड़ेगा अलग से। दोस्तों यहाँ पे हमने पावर wiring को देख लिया है। अब आते हैं कंट्रोल wiring पे। दोस्तों कंट्रोल wiring भी सेम होता है। आपको क्या करना होता है, जो हमारा single phase preventer होता है उसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको स्टॉप पुश बटन के सीरीज में कनेक्ट कर देना है। बाकी सब कुछ सेम रहता है और इसका वर्किंग भी सेम रहता है। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि single phase preventer क्या होता है और उनका wiring किस प्रकार से करते हैं। दोस्तों यदि आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ इस video पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।